नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। बता दें आपको chirag paswan तो एक्टिव हैं, यानी कि केंद्रीय मंत्री chirag paswan की जिक्र कर रही हूं जो काफ़ी एक्टिव मोड में। और वहीं पर बात कर ले कि chirag paswan की अच्छी खासी दोस्त यानी कि kangana ranaut, kangana ranaut भी हिमाचल की मंडी से जीत हासिल की और जिस तरीके से जीत हासिल करने के बाद लगातार एक्टिव मोड में kangana ranaut भी दिख रही है। और यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर आए दिन kangana और Chirag के कई खुलासे हो रहे हैं, यानी कि दोनों की दोस्ती, दोनों की नज़दीकियाँ, दोनों का मिलना जुलना भी देखा जा रहा है। सोशल मीडिया पर कई बातें भी निकाली जा रही है। आपको बता दें जिस तरीके से आए दिन chirag paswan से भी kangana ranaut को लेकर के पूछा जाता है, शादी को लेकर के पूछा जाता है, तो Chirag मुस्कुरा के टाल देते हैं, यहाँ तक कि कुछ बात नहीं करते हैं। और बात अगर kangana ranaut की करें तो उन्होंने भी खुलासा किया है कि उन्हें कैसा लड़का पसंद है, क्या कुछ उन्हें चाहिए। वहीं पर आज आपको बता दें कि kangana ranaut और chirag paswan को लेकर के काफ़ी कुछ बातचीत सामने आने वाली है। आप लोगों को भी जानकारी देने जा रहे हो। आज हमारे साथ दो सहयोगी हैं बातचीत करने के लिए, प्रिंस और नंदन। तो चलिए एक एक करके जानकारी लेते हैं और जानते हैं कि आखिर एक्टिव होने के बावजूद दोनों एक दूसरे के साथ मिल रहे हैं और मिलने की वजह क्या है। और ये भी खुलासे होने वाले हैं कि आखिर दोनों आए दिन सोशल मीडिया पर क्या कुछ बोलते हुए नजर आ रहे हैं शादी के मामले को लेकर के। तो सबसे पहले नंदन आपके पास आते हैं। जिस तरीके से chirag paswan और kangana ranaut की दोस्ती देखी जा रही है और कई लोगों का काफी कुछ कहना भी है, आपका क्या कहना है?
देखिए <clears throat> chirag paswan kangana ranaut.
हम्म।
chirag paswan से शुरुआत करते हैं। वो शुरुआत में एक्टर थे, एक्टिंग करियर अच्छा नहीं चला, फिर वो धीरे धीरे करके अपने पिताजी के साथ पॉलिटिक्स में रैलियों में घूमे, इधर उधर घूमे।
हम्म। हम्म।
पिताजी की मृत्यु हुई जब, तब chirag paswan का उतना बड़ा चेहरा नहीं था पॉलिटिक्स में।
बिल्कुल।
फिर लोक जनशक्ति पार्टी डूब चुकी थी।
हम्म।
उस लोक जनशक्ति पार्टी को रामविलास का नाम देकर और उसको इस कदर तक पहुंचाना अकेले दम पे, क्योंकि जब उनके पिता की मृत्यु हुई थी रामविलास पासवान की, तब उनके साथ कोई भी नहीं था, यहाँ तक कि उनके खुद के परिवार वाले भी उनके साथ नहीं थे।
बिल्कुल। हम्म।
तो बाकियों से क्या उम्मीद रख सकते हैं? वो chirag paswan आज के समय में भारत की सबसे बड़ी पार्टी चला रहे हैं, दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी का गठन का हिस्सा है।
हम्म।
तो वो chirag paswan का हम एक छोटे से शब्द शब्दों में हमने जो बताया वो उनकी आ, कह सकते हैं ना कि अचीवमेंट है।
बिल्कुल। हम्म।
और वही अगर kangana ranaut की बात करें तो बॉलीवुड में जिस तरीके से वो ट्रोल हुई थी, क्योंकि सच्चाई का साथ उन्होंने दिया था, सच्चाई का साथ उन्होंने दिया था, सुशांत सिंह की मृत्यु के बाद भी उनका साथ उन्होंने दिया था, हर जगह से ट्रोल हो रही थी, पूरे बॉलीवुड में रहकर पूरे बॉलीवुड के एक्टर्स सेलिब्रिटीज से ट्रोल होना शुरू हुई।
बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
उतने डिप्रेशन के बाद वो बाहर निकलती हैं, बाहर निकलकर लोग उन्हें कभी ऋतिक रोशन के साथ जोड़ते थे दोबारा से, कभी बॉलीवुड के लोग ही उन्हें मतलब निगलेक्ट करते थे, फिल्में फ्लॉप होने लगी, लोग मतलब डिप्रेशन में जाने लगी और उसके बाद उन्हें टिकट मिलता है बीजेपी से, टिकट मिलता है।
हम्म। हम्म।
तब वो हिमाचल की मंडी से चुनाव लड़ती हैं और सांसद बनती हैं। तो देखिए Chirag और kangana दोनों बहुत ही बुरे वक्त को देखकर आज सांसद बने हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, और दोनों एक साथ आज देखिए कि दोनों एक्टिव हैं।
हाँ, और उसके बाद सबसे बड़ी बात है कि दोनों का हाल एक ही जैसा रहा है फिर भी, और दोनों ही अ, 2011 में आए फिल्म से Chirag की शुरुआत हुई थी, kangana से दोस्ती, वहाँ से इनकी दोस्ती चलती ही रही।
हम्म।
और अभी के अभी के समय में दोनों एनडीए का ही हिस्सा है और सांसद हैं, और दोनों बहुत अच्छे दोस्त भी हैं।
हम्म।
अभी दोनों साथ में देखने को भी मिल रहा है। जनता की बात करें, पब्लिक की बात करें, तो पब्लिक देखना चाहती है दोनों को साथ में, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि क्योंकि पब्लिक को जोड़ी पसंद है Chirag की और kangana की।
हम्म। बिल्कुल।
वही kangana की बात करें तो वो एक्टिव है। अभी भी उन, उनका बयान आया था ना कि मंडी के लोग जो हैं वो आधार कार्ड लेकर हमसे मिलने आए, क्योंकि अब हम बड़े काम करने चाहते हैं।
बिल्कुल।
हाँ, छोटे-मोटे काम तो मैं करूंगी ही, लेकिन अब मैं कुछ बड़ा काम करूंगी जिससे पूरा मंडी ही नहीं हिमाचल का नाम मैं, हाँ, हिमाचल का नाम रोशन कर सकूं, वो चीज़ है।
हम्म। बिल्कुल। विकास करने का जिक्र कर रही हैं वो। हम्म।
उसके बाद देखिए kangana और Chirag दोनों एक्टिव है, मतलब कि पूरे फुल गियर में है।
हम्म। बिल्कुल।
अब लोग कहते हैं ना कि इनकी शादी क्यों नहीं हो रही, अगर प्यार करते हैं तो सामने आकर क्यों नहीं कर रहे हैं। हम बताते हैं, अगर ठीक है, हम इफ़ वर्ड यहाँ पर इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हम भी आ, सूत्रों पर ही जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर उन दोनों में प्यार है और लोगों के बीच आकर ये इजहार नहीं कर रहे हैं, इसका ये कारण है ना कि दोनों अभी सांसद बने हुए दो महीने भी नहीं हुए हैं, अभी वो लोग एक्टिव होंगे क्योंकि दोनों ऐसी पार्टी का हिस्सा है जिन्होंने इन पर पूरा दारोमदार डाला हुआ है।
हम्म। बिल्कुल। और दोनों सबसे पहले काम को देख रहे हैं।
दोनों, हाँ, दोनों विश्वास है दोनों पर नरेंद्र मोदी को, तो वो दोनों काम कर रहे हैं, दोनों एक्टिव हैं और दोनों के देखिए पैर ज़मीन पर हैं ही नहीं।
बिल्कुल। हम्म।
chirag paswan के ऊपर तो जिम्मेदारियां ही हैं, उनके ऊपर कह नहीं सकते वो एक सेकंड के लिए भी फ्री हैं।
हम्म।
उसके बाद क्योंकि उनके पास सांसद हैं, उनके पास वो खुद अध्यक्ष हैं, केंद्रीय मंत्री हैं, सांसद वो खुद हैं, तो ये सारी चीज़ें kangana के पास भी नई नई पॉलिटिक्स में आई हैं, अब वो धीरे धीरे करके एक्टिव हो रही हैं, तो वो भी मतलब अब दोनों का अच्छा खासा चल रहा है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल नंदन।
दोनों बयानों से लग रहा है कि दोनों एक्टिव भी हैं, तो दोनों इस वक्त अगर बोलेंगे कि हाँ हम दोनों को प्यार है, ये है वो है, तब तो पूरा का पूरा चौपट ही हो जाएगा ना।
हम्म। बिल्कुल, गेम ही खराब हो जाएगा।
हाँ, तो अभी एक से डेढ़ साल, कम से कम एक से डेढ़ साल लेकर चलिए, तो अभी ये दोनों कुछ बोलने वाले हैं नहीं, क्योंकि अभी अभी काम करके मोदी जी को दिखाना, अभी काम करके दुनिया को दिखाना, अभी काम करके हाजीपुर बिहार को दिखाना है, काम करके मंडी और हिमाचल को दिखाना है।
एग्जैक्टली। हम्म। बिल्कुल। और मेनली इन लोगों को विकास करना है इस वजह से।
हाँ, तो अभी वो लोग एक्टिव हैं, लगातार Chirag सांसद में सवाल उठा रहे हैं, लगातार kangana लोगों से कह रही है कि हाँ हम आप आधार कार्ड लेकर आइए, बड़े बड़े काम दीजिए, हम बड़े काम करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लग रहा है कि हाँ जज्बा है उन लोगों में, और जब हो सकता है कि काम से थोड़े से फ्री हो जाए दोनों, तो हो सकता है कि सबके सामने ये इजहार कर ले।
बिल्कुल। हम्म।
और उनकी Chirag की माँ की बात करें तो एक हिंट उन्होंने भी दिया था कि Chirag अभी बिजी हैं, जब वो फ्री हो जाएंगे तो हम उनकी शादी की बात ज़रूर करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
अब देखिए Chirag बिजी हैं और kangana भी बिजी हैं, ठीक है, दोनों के बयान सामने आते हैं, उस हिसाब से हम बोल रहे हैं।
हम्म।
तो दोनों अगर बिजी हैं, दोनों अगर फ्री होते हैं, तब बेशक अगर उन दोनों में कुछ होगा तो कोई भी इसमें डाउट नहीं है कि आगे चल के सब कुछ सही होगा उनका।
हम्म। बिल्कुल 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 बिल्कुल। प्रिंस आपके पास आते हैं।
जिस तरीके से आए दिन chirag paswan भी एक्टिव दिख रहे हैं और यहाँ तक कि जिक्र कर ले मंडी से जीत हासिल करने के बाद kangana ranaut भी काफ़ी एक्टिव हैं और देखिए कि दोनों के रिश्ते के भी काफ़ी खुलासे, यहाँ तक कि दोस्ती से बढ़ करके बताया जा रहा है। आपका क्या कहना है?
देखिए, सबसे पहली बात तो हम जिस तरीके से पहले नंदन उन्होंने बताया कि दोनों युवा चेहरा है, तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से एक युवा चेहरा का जो प्रकोप होता है, उनका जो प्रभाव है, किस तरीके से यूज कर सकते हैं प्रभाव को, वो दिखाना है जनता को, जिस तरीके से जनता उनके ऊपर विश्वास कर, कर रही है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और दूसरा चीज़ क्या है कि जब हम सोशल प्लेटफॉर्म पे उनका कमेंट्स पढ़ रहे थे तो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स थे कि chirag paswan ही राजनीति में उनको ला, लाए हैं। तो कहीं ना कहीं chirag paswan और kangana ranaut की जो आपसी दोस्ती की बात है, तो कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली जो है कहीं ना कहीं है।
हम्म।
और मुझे लगता है कि कुछ समय के बाद वो दोनों एक साथ होंगे और ये निश्चित तौर पे, क्योंकि कुछ समय के बाद जो है सत्र भी चलने वाला है, एक साथ दिखेंगे भी आप लोगों को, तो कई बातें जो है सामने निकल के भी आएंगी।
खुलासे कर सकते हैं। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और जिस तरीके से लोगों का कहना है कि दोनों एक साथ आएंगे तो कहीं ना कहीं एक नया कुछ देखने को मिल सकता है, तो कहीं ना कहीं ये होगा आने वाले समय में।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल प्रिंस।
बिल्कुल।
नंदन आपके पास आते हैं। जिस तरीके से kangana ranaut ने कहा है कि मंडी में लोग आएंगे, आधार कार्ड लेकर के आएंगे तो काफ़ी काम होगी, काफ़ी कुछ करने का kangana ने जिक्र भी किया है।
हम्म।
और देखिए कि जिस तरीके से kangana ranaut काफ़ी एक्टिव नजर आ रही हैं, तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात हो जाती है। आखिर kangana ranaut इतनी बड़ी बात कह रही हैं कि आप लोग आ सकते हैं, आधार कार्ड ले।
देखिए, वो हमने कहा ना कि वो एक्टिव है, वो नई नई पॉलिटिक्स में आई है और उनका शुरुआत से सपना था बॉलीवुड से निकलने के बाद कि हम पॉलिटिक्स में जाएंगे और देश के लिए काम करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो मेन बात है कि वो जो उनका होम टाउन है, वहाँ से अगर कोई इंसान करता है कुछ तो उसका अलग ही प्रभाव पड़ता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
जैसे chirag paswan को भी देख लीजिए, तो kangana ranaut अभी एक्टिव है, चाहे लोग ट्रॉल करें या कुछ भी करें, लेकिन kangana ranaut एक्टिव है।
हम्म। बिल्कुल।
आपको याद होगा कुछ दिन पहले एक महिला ऑफिसर ने उन पर हाथ उठाया था, तो उन्होंने ये कहा था कि वहाँ पर उन्होंने वर्दी पहनी हुई थी इसलिए हम चुप रहने तो चुप नहीं रहते।
हम्म। एग्जैक्टली।
तो ये बयान देखिए खुद में कितना बड़ा प्रभाव डालता है कि वर्दी की इज्जत उनके आंखों में अभी भी है।
उन्होंने कहा था कि कुलविंदर कौर को लेकर के कहा था कि मैं भी थप्पड़ लगा सकती थी, लेकिन मैंने नहीं, हाँ, बिल्कुल।
हम्म। लेकिन वर्दी में थी, हाँ, क्योंकि वो यूनिफॉर्म में थी। तो देखिए यूनिफॉर्म की इज्जत वो कर रही हैं।
हम्म।
और उसके बाद से जहाँ तक देखा जाए kangana ranaut वो एक्टिव है, वहाँ के लोग खुश हैं, खुश है तभी तो वो सांसद बनी है वहाँ की।
हम्म, बिल्कुल।
उसके बाद देखिए तो chirag paswan से जो उनके रिश्ते की बात लगातार आए दिन उठते रहती है, तो chirag paswan के दो तीन लड़कियों के साथ लगातार बातें उठी है, लेकिन kangana के साथ जो उनका रिश्ता है वो अलग ही लेवल का है।
उठ रही हैं, बिल्कुल। हम्म।
अभी के समय में देखिए दोनों ग्यारह में मिले, उसके बाद दोस्ती हुई, वो अपना फिल्मी लाइन में गई, ये अपना पॉलिटिकल लाइन में आए, दोबारा से दोनों की मुलाकात वहीं पर हुई एक ही गठन में, और दोनों सांसद बनते हैं।
मुलाकातें हो जाती है, बिल्कुल।
तो अभी जो उनकी फ्रेंडशिप है वो कह सकते हैं ना एंड पॉइंट पर है, एकदम आखिरी जो छोर पर है। इसके बाद अगर कुछ जाता है, अगर इन दोनों के बीच कुछ है तो नो डाउट कि ये लोग आगे आकर कहेंगे, एक से डेढ़ साल बाद आकर कहेंगे कि हाँ हमारे बीच कुछ है और हम कुछ मतलब आगे के डिसीजन लेने को तैयार है और हम करते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
क्योंकि देखिए अभी वो भी अपने दर्शकों को वेट नहीं करवाएंगे chirag paswan, क्योंकि उनकी भी उम्र बयालीस हो चुकी है, अब पैंतालीस पचास में तो शादी करेंगे नहीं, और तो अभी एक से डेढ़ साल तक वो एक्टिव रहेंगे, अपने क्षेत्र में जाकर काम करेंगे।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
काम करने के बाद वो अपना ये डिसीजन बेशक ले सकते हैं अगर उनमें उनके दिल में ऐसा कुछ होगा तो।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। तो प्रिंस आपके पास आते हैं, जिस तरीके से आए दिन kangana ranaut सोशल मीडिया पर काफी कुछ अच्छे अच्छे पोस्ट डाल रही हैं, यानी कि अग्निवीर योजना हो गया, कई मुद्दे उठा रही हैं और इस मुद्दे पर देखिए कि विपक्ष का लगातार उन पर कटाक्ष है, तानातनी शुरू हो गया, क्या लगता है आपको?
हम्म।
देखिए अ, देश में अ, लोकतंत्र का जो खूबसूरती होता है विपक्ष से ही होता है, क्योंकि अगर विपक्ष आपका मजबूत हो मजबूत है तो कहीं ना कहीं आपको काम
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल प्रिंस।
हम्म।
करने की जज्बात होगी और काम सही करिएगा। अगर आपका विपक्ष मजबूत नहीं रहेगा तो कहीं ना कहीं आप जो है भ्रष्टाचार और अपराध जो है वो उसमें कहीं ना कहीं बढ़ोतरी देखने को मिलेगा।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
आपने बात किया कि अग्निवीर योजना, तो कहीं ना कहीं आपको भी पता है कि अग्निवीर योजना जो चार साल का था अब वो छः साल का हो
हम्म।
छह साल का हो रहा है।
छः साल का कर दिया गया। तो कहीं ना कहीं अगर अ, कि- देश हित के लिए अगर वो आवाज़ उठा रही है, युवाओं के लिए आवाज़ उठा रही है, तो कहीं ना कहीं एक अच्छा संदेश है उनके लिए भी।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अ, एक युवा मतलब चेहरा भी है, एक अभिनेत्री भी हैं।
हम्म, बिल्कुल।
अ, उनका शुरू से ये मोटिव रहता है एक अभिनेत्री का ये प्रदर्शन करने का कि एक अच्छा संदेश गांव को विकास किस तरीके मतलब किसी भी सेक्टर में किस तरीके से विकास किया जाए उन चीज़ों को ध्यान में लोगों को मोटिव करने का होता है।
लेकिन कई लोगों का कहना है, बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं एक अच्छा प्रयास है उन लोगों का कि आप सत्ता में रहते हुए भी जो है आप सरकार का विरोध कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एक देश बदल रहा है तो कहीं ना कहीं
हम्म। विरोध कर रहे हैं। बिल्कुल।
हम्म।
एक नज़रिया भी बदलेगा।
बदलेगा, बिल्कुल बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना, इस वक्त kangana ranaut और chirag paswan को लेकर काफ़ी कुछ बात कहे जा रहे हैं। यहाँ तक कि chirag paswan और kangana ranaut की जोड़ी भी काफ़ी अच्छी देखी जा रही है। यहाँ तक कि सोशल मीडिया पर आए दिन दोनों को लेकर के काफ़ी कुछ कहा जा रहा है। यहाँ तक कि दोनों की शादी की चर्चाएं भी जोर पकड़ ली, लेकिन अभी तक chirag paswan आकर के सामने से कुछ भी नहीं कहे। यहाँ तक कि इंटरव्यू में भी chirag paswan से काफ़ी सवाल उठाए जाते हैं तो कुछ भी chirag paswan का कहना नहीं है। और वहीं पर kangana ranaut की भी जिक्र कर ले तो kangana ranaut ने भी इस चीज़ को लेकर के कोई खुलासे नहीं किए हैं। और आपको ये बता देते हैं कि मंडी से जीत हासिल करने के बाद kangana ranaut काफ़ी एक्टिव नजर आ रही है और यहाँ तक कि मंडी की जनता के लिए काफ़ी कुछ कहते हुए नजर आ रही हैं। देखना दिलचस्प होगा वाकई कितना कुछ करने वाली है kangana ranaut, chirag paswan क्या कुछ करने वाले, देखना दिलचस्प होगा। तब तक के लिए धन्यवाद।